Respected students, welcome back everyone. ये हमारी सेकेंड वीडियो सीरीज़ है जिसका नाम है स्टेट्स ऑफ india. तो इस वीडियो सीरीज़ में हम india में जितने भी स्टेट्स हैं 28, हर एक स्टेट पे एक वीडियो बनाएंगे और उस स्टेट के बारे में, मतलब उसकी हिस्ट्री, उसकी ज्योग्राफी, उसका Economics या पॉलिटिक्स वगैरह, या फिर कुछ अदर Facts जो है तो उसके बारे में हम इस वीडियो में हम देखेंगे। तो आज का जो स्टेट है वो है maharashtra. ये चूज़ करने का दो रीज़न है, क्योंकि ये number one state of India है एंड बेसिकली मैं इस स्टेट से बिलोंग करता हूँ, इसलिए मैंने इस maharashtra से शुरुआत की है। तो गाइज़ चलिए शुरू करते हैं। पर अगर इससे पहले आप इस चैनल पे नए हैं तो please subscribe and press bell icon for all upcoming videos. तो चलिए शुरू करते हैं Facts से। तो maharashtra अकॉर्डिंग टू 2011, 2011 के सेंसस से सेकेंड मोस्ट पॉपुलेटेड स्टेट है and third largest states in terms of area area. Second most population मतलब जनसंख्या इसकी uh, दूसरी नंबर पे है। पहला उत्तर प्रदेश आप सबको पता है, तकरीबन 19 या 20 करोड़ है। देन उसके बाद maharashtra है जिसका Population 2011 के सेंसस से 11.23 करोड़ है और थर्ड लार्जेस्ट स्टेट है ये। तो उसका एरिया थर्ड लार्जेस्ट से three lakh seven thousand seven hundred and thirteen square square kilometre है। तो फर्स्ट स्टेट एरिया के मामले में आप सबको पता है राजस्थान है three lakh forty two thousand, second फिर मध्य प्रदेश है एंड थर्ड देन maharashtra आता है। तो maharashtra का अगर मैप देखेंगे आप तो हर स्टेट का मतलब north south and west east distance होता है। तो इसका ईस्ट और वेस्ट डिस्टेंस जो है वो 800 किलोमीटर है। आपने अगर maharashtra का मैप देखा होगा तो फिर वो मैप आपने देखा होगा कि नॉर्थ साउथ उसका डिस्टेंस थोड़ा कम है और ईस्ट वेस्ट वाला ज़्यादा है। तो east west 800 kilometre and north south is 720 kilometres. और इसके जो डायमेंशंस है ये नॉर्थ को 15.8 टू 22.1 एंड ईस्ट को 72.6 टू 80.9। ये डायमेंशंस क्या होते हैं, जो tropic of cancer, Capricorn, equator वगैरह जो होते हैं, मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जिस स्टेट से 8 स्टेट से जाती है, तो वैसे वो डायमेंशंस डिग्री मेजर करते हैं। तो गाइज ये जो मैं स्लाइड बनाता हूँ PPT में, तो उसका आप स्क्रीनशॉट निकालें या फिर आपके नोटबुक में नोट डाउन करें, क्योंकि मतलब मैं जो वीडियो बनाता हूँ वो सबसे सबसे सिंपल Language में होते हैं। मेरा जो 3-4 साल का एक्सपीरियंस है या फिर मैं कुछ इंस्टीट्यूट के साथ काम करता हूँ, उसका मैं मतलब पूरा आपको फ़ायदा करके दूंगा। बहुत सिंपल Language में मैं वीडियो बनाता हूँ, सो प्लीज़ नोट डाउन और स्क्रीनशॉट इट।
तो बेसिक इन्फॉर्मेशन maharashtra की कब है, उसका फॉर्मेशन डे जो है 1 मई 1960। आप सबको पता होगा कि गुजरात और maharashtra एक ही थे पहले, फिर आंध्र प्रदेश मूवमेंट जो मतलब तेलुगु लोगों ने जो किया कि हमको तेलुगु लोगों के लिए एक आला, अलग स्टेट चाहिए, अलग राज्य चाहिए, फिर उनको वो मिल गया। फिर maharashtra और गुजरात जो पहले था तो फिर वहाँ पर भी आंदोलन हुए, गुजराती लोगों ने गुजरात मांगा, मराठी लोगों ने maharashtra मांगी, फिर वो हमको मिल गया। फिर मुंबई के लिए भी झगड़ा हुआ और फिर देन maharashtra को मुंबई मिल गई। तो फिर इस वजह से जो फॉर्मेशन डे है वो 1 मई 1960। इसकी कैपिटल जो है मुंबई है और maharashtra की जो भाषा है वो मराठी है। डिस्ट्रिक्ट्स maharashtra में पहले 35 34 थे, देन अगेन 2014 में एक ठाणे को ब्रेक किया गया और पालघर किया गया और फिर डिस्ट्रिक्ट 36 बन गए। तालुका जो है 355, जिला परिषद जेडपी जो होते हैं उसको 34। तो आप कहेंगे डिस्ट्रिक्ट 36 एंड जेडपी 34 क्यों? कि उसका रीज़न ये है कि मुंबई सब एंड मुंबई अर्बन जो है, मतलब मुंबई का एरिया, वो जिला परिषद जेडपी में नहीं आता, नहीं इंक्लूड किया गया। ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो आप भी इसका स्क्रीनशॉट निकालिए या फिर नोट डाउन करिए। फॉर्मेशन डे इंपॉर्टेंट है, कैपिटल इंपॉर्टेंट है, Language मराठी। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन देखते हैं। डेंसिटी, डेंसिटी 370 स्क्वायर किलोमीटर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डेंसिटी मतलब Population, मतलब हर एक स्क्वायर किलोमीटर में तकरीबन कितने लोग रहते हैं, तो 370 लोग रहते हैं। एच डी आई जो है, लेटेस्ट एच डी आई 2019 का, वो 0.695 H D I. H D I मतलब ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जो कि तीन चीज़ों से देखा जाता है, एक तो एजुकेशन से, हेल्थ से, या फिर आपकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग से। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स किसने लाया? जो पाकिस्तानी इकोनॉमिक्स थे महबूब उल हक एंड india के जो अमर्त्य सेन, उनने 1990 में वो लाया और पूरे विश्व ने वो एक्सेप्ट किया। ये सबसे बड़ी बात जो इंडियन पाकिस्तान ने वर्ल्ड को दी है वो है H D I, human development index. तो maharashtra का Sex-Ratio 2011 सेंसस के अनुसार 929 है, जो कि बहुत अच्छा है। थोड़ा ज़्यादा रहना चाहिए, मतलब जो केरला का होता है वैसा रहना चाहिए, पर we will try to achieve it. मतलब हमारा जो 1960 से है वो इतना ही हमारा लेवल का रहा है, मतलब हम ना कभी इंक्रीजिंग में गए या डिक्रीजिंग में, इसी रेंज में 925 टू 935 के रेंज में ही maharashtra के लोगों का Sex-Ratio रहा है। Literacy बहुत अच्छी बढ़ गई है, 82%। मतलब आप अगर maharashtra में जाओगे तो हर एक बच्चा तकरीबन 6 स्टैंडर्ड तक पढ़ा ही है, प्राइमरी एजुकेशन उसका बहुत अच्छा है। मतलब अगर 2021 का सेंसस आया गया तो आ, आया तो Maharashtra will surpass the 85% literacy rate, मतलब तकरीबन 85% के आगे Literacy रेट होंगी।
GDP 28 लाख करोड़, जैसे कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया नंबर वन स्टेट है। तो जो सेकंड स्टेट है तमिलनाडु, थर्ड स्टेट का, वो maharashtra के मतलब लेवल पे भी नहीं पहुंचते। दिस इज़ द फैक्ट, क्योंकि maharashtra के पास तकरीबन तीन से चार मेट्रो सिटीज़ है और आठ से दस मतलब स्मार्ट सिटीज़ है। अगर हम कहेंगे तो जो मेट्रो सिटीज़ कहेंगे तो देन मुंबई, पुणे, नागपुर, नासिक, ऐसी औरंगाबाद, ऐसी बहुत मेट्रो सिटीज़ है। और फिर देन स्मार्ट सिटी में देखेंगे तो बहुत सारे हैं। इसके वजह से इसका जीडीपी सबसे ज़्यादा india में ट्वेंटी ट्वेंटी एट लैक्स करोड़ और पर कैपिटा भी बताया आपको दो लाख सात हज़ार सात सौ सत्ताईस रुपये। मतलब हर एक इंसान साल में इतना पैसा कमा ही लेता है maharashtra में अगर वो रहेगा और उसका एजुकेशन थोड़ा अच्छा होगा तो। अगर आप जो लोएस्ट स्टेट देखेंगे तो उसका पर कैपिटा सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड है खाली, उसके कंपेयर टू maharashtra का बहुत बहुत अच्छा है। तो कुछ सिंबल्स होते हैं, ये एक मार्क के लिए क्वेश्चन पूछते हैं, एमपीएससी में पूछेंगे या फिर यूपीएससी में पूछ सकते हैं। मैमल जो है वो इंडियन जाइंट स्क्वेरल, बर्ड जो है वो yellow footed green penguin, insect जो है वो ब्लू मोरन, फ्लावर जरूल, ट्री मैंगो ट्री। इसका मैं मतलब एक्सप्लेनेशन ज़्यादा नहीं देख सकता क्योंकि ये मतलब अलर्ट हुआ हुआ चीज़ है ये, तो आप इसका स्क्रीनशॉट निकालें या फिर नोटबुक में लिखे या फिर मेमोराइज कर दें, यही हम कर सकते हैं इस सिम्बॉल्स के लिए। तो हिस्ट्री ऑफ maharashtra क्या है, तो maharashtra को रूल किसने किसने किया है, तो अगर क्रोनोलॉजिकली आप देखेंगे तो मतलब आ, अगर 2000 से आगे भी मतलब ये जो बीसी एडी में एनो डोमिनी में जाएंगे तो उससे पहले सतवानास थे, then Rashtrakuta, then western Chalukyas, Deccan Sultan, Deccan sultans, then Mughals, Marathas and British. ये मैंने क्रोनोलॉजिकली क्यों लिखा है क्योंकि ये दो मार्क के लिए एमपीएससी में या फिर यूपीएससी में पूछा जा सकता है। क्रोनोलॉजिकली बताइए maharashtra को किसने किसने रूल किया है। तो फिर वो सतवाना पहले आते हैं, राष्ट्रकूटा आते हैं, वेस्टर्न चालुक्य आते हैं, डेक्कन सल्तनत, डेक्कन सल्तनत मतलब आप सबको पता होगा अलाउद्दीन खिलजी वगैरह या फिर वो लोधी वगैरह एम्पायर जो थे, उसमें जो पहला बैटल ऑफ पानीपत भी हुआ बाबर के अगेंस्ट, बाबर मुगल ही था। देन डेक्कन सुल्तान के बाद मुगल्स आ गए, औरंगजेब वगैरह, शाहजहां वगैरह। देन उसके बाद मराठास आ गए एंड देन ब्रिटिशर्स। मराठास में अगर आप शिवाजी महाराज को देखेंगे तो शिवाजी महाराज अकेले ऐसे वहाँ पर बॉर्न योद्धा थे जिन्होंने maharashtra को रूल किया, नहीं तो maharashtra को बाहर के लोगों ने ज़्यादा रूल किया। शिवाजी महाराज से पहले भी एक थे राम रामदेव राव यादव ट्वेल्थ सेंचुरी में, पर उनका इतना एम्पायर बड़ा नहीं था और उनको अलाउद्दीन खिलजी ने हराया था। और अगर कंपेयर टू शिवाजी महाराज देखेंगे तो उनका एम्पायर हर वक्त इंक्रीजिंग ऑर्डर में रहा है, तकरीबन 1674 टू 1820 तक ये था। एंड देन ब्रिटिशर्स ने उनको मतलब कम कर दिया। And then in doctrine of lapse also Shivaji Maharaj capital जो था सातारा, उसको भी एनेक्स किया गया।
रिलीजन अगर maharashtra के देखेंगे तो 80% हिंदू लोग रहते हैं, मुस्लिम 11.5%, बुद्धिस्ट जो है 5.8%। अभी आप बोलेंगे कि बुद्धिस्ट maharashtra में ज़्यादा कैसे है, मतलब इन कंपेयर टू india के सारे स्टेट्स में अगर नॉर्थ ईस्ट में एक दो स्टेट देखेंगे तो बुद्धिस्ट लोग बहुत कम है, पर maharashtra में तकरीबन फाइव टू सिक्स परसेंट कैसे है, तो उसके रीज़न है। आप अगर हिंदुइज्म पे थोड़ा फोकस करेंगे तो चार वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्रस। तो उस वक्त मतलब टोटल india में शूद्र लोगों को बहुत बुरी मतलब उनको उनके साथ सलूक किया जाता था। तो यहाँ पर जो एक बहुत विद्वान मतलब इंसान पैदा हुए थे जिनका नाम है doctor Baba Saheb Ambedkar, who is also known as father of Indian constitution, जिसने जिन्होंने ड्राफ्ट कमेटी को बनाया था। तो वो उनके खिलाफ लड़े क्योंकि शूद्र लोगों को ऐसा आ, मतलब बहुत बुरा बर्ताव मिलता है। एंड then फिर अगेन ये मतलब 20-25 साल तक चालू रहा और फिर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के बाद डॉक्टर अंबेडकर ने अपने कास्ट के जो लोग थे, मतलब 2-3 कास्ट के लोग जो थे, उनको बुद्धिज़्म में कन्वर्ट किया गया था। एक्चुअली वो हिंदू थे and then they converted into Buddhism. इसके वजह से बुद्धिस्ट लोग maharashtra में ज़्यादा है, पर कुछ बुद्धिस्ट लोग ऐसे हैं जो हिंदुइज्म भी फॉलो करते हैं और बुद्धिज़्म भी फॉलो करते हैं। तो 2.5 में अदर्स रिलीजन आते हैं, उसमें पारसी लोग आते हैं, सिख लोग आते हैं, जैन लोग आते हैं, क्रिश्चियन लोग आते हैं, ऐसे हैं। रिलीजन के बारे में आप सबको बताया मैंने। तो चलिए अभी फॉरेस्ट पे जाते हैं। maharashtra में तकरीबन 67,000 स्क्वायर किलोमीटर का फॉरेस्ट है, उसमें से सिर्फ 50% फॉरेस्ट ये गढ़चिरौली जो डिस्ट्रिक्ट है जो ईस्ट maharashtra में बिलोंग करता है वहाँ पर है। तो अगर हमने फॉरेस्ट की बात निकाली है तो maharashtra में कितने नेशनल पार्क है उसके बारे में हम देखेंगे। तो तकरीबन मेन छः नेशनल पार्क है, उसमें चंद्रपुर जो ईस्ट maharashtra में आता है, तड़ोबा वहाँ पर है, नावेगांव गोंदिया वहाँ पर ही है, अमरावती गुगामल एंड ये पेंच एक है जो मतलब ईस्ट maharashtra जिसको विदर्भ भी बोलते हैं, वहाँ पर ये बहुत स्टेट्स है। अगर आप देखेंगे विदर्भ का कुछ भाग जो था वो पहले मध्य प्रदेश में था, जो maharashtra की वाइस कैपिटल जिसको बोलते हैं नागपुर, वो पहले मध्य प्रदेश का भी कैपिटल था। And then Vidarbha got included in Maharashtra and then it was known as vice capital of India Maharashtra Nagpur. तो ये जो चार नेशनल पार्क्स हैं वो बेसिकली विदर्भ के साइड में ही है क्योंकि वहाँ पर फॉरेस्ट बहुत है। और अगर ईस्ट maharashtra में देखेंगे तो ये जो है चंदोली, वो 3 से 4 डिस्ट्रिक्ट में बिलोंग करता है उसके बॉर्डर पे, मतलब सातारा, सांगली, कोल्हापुर वगैरह, सोलापुर वगैरह में। और ये जो है एक मतलब ये मैंने लास्ट पे क्यों बताया संजय गांधी नेशनल पार्क, ये क्योंकि ये प्रॉपर मुंबई में है। अगर आप मुंबई देखेंगे तो मुंबई में लोगों को चलने के लिए जगह नहीं होती और फिर इतना बड़ा मतलब नेशनल पार्क वहाँ पर है, ये बहुत बड़ी बात है। तो ये बोरीवली में संजय गांधी नेशनल पार्क है, तो ये इसके वजह से मैंने आपको लास्ट में बताया क्योंकि ये मुंबई में है।
तो फेमस पर्सनैलिटी और पॉलिटिशियन कौन है? अगर पर्सनैलिटीज़ में देखेंगे, मतलब हिस्टोरिकल पर्सनैलिटीज़ में देखेंगे तो basically Shivaji Maharaj most respected person in Maharashtra, then his son Sambhaji Maharaj, doctor Ambedkar, Lokmanya Tilak जिन्होंने मतलब अंग्रेज़ों को पागल कर दिया था, ऐसे लोकमान्य टिलक, महात्मा फुले जो ब्राह्मण जो आइडियोलॉजी है उसके खिलाफ लड़े, and also Shahu Maharaj. This both people मतलब जो शाहू फुले अंबेडकर ट्रायो जो उन्होंने ब्राह्मणिक आइडियोलॉजी के खिलाफ लड़े। शिवाजी महाराज, संभाजी महाराज ये कुछ मुगलों मुगल वगैरह या फिर ब्रिटिशर्स, पोर्तुगीज, डच उसके उनके खिलाफ भी लड़े, और लोकमान्य तिलक ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़े। पॉलिटिशियन में देखेंगे तो first chief minister of Maharashtra Yashwantrao Chavan, then Vasantdada Patil, Vasantrao Naik, Shankarrao Chavan के, बाला साहब ठाकरे जो बहुत फेमस है india में, the founder of political party Shiv Sena, also the Sharad Pawar, three to four times CM of Maharashtra and former union ministers of India. तो ऐसे ये फेमस पर्सनैलिटीज़ हैं। कुछ अदर Facts maharashtra के बारे में जो है वो यहाँ पर black soil है बेसिकली, और दो क्रॉप बहुत ग्रो होते हैं यहाँ पर, पहला है cotton, दूसरा है sugarcane. अदर Facts में जो पहली ट्रेन हिंदुस्तान में जो भागी थी, मतलब रन हुई थी, वो 16 अप्रैल 1853 को हुई थी, लॉर्ड डलहौसी के टाइम पे, जो मुंबई और ठाणे से वो रन हुई थी। उस वक्त बॉम्बे बोलते थे, पर आज मैं मुंबई और ठाणे कह रहा हूँ। maharashtra में तकरीबन 24 यूनिवर्सिटीज़ है और हर साल डेढ़ लाख से ज़्यादा, मतलब अगर नंबर्स में देखेंगे तो एक लाख साठ हज़ार स्टूडेंट सिर्फ ग्रेजुएट होते हैं maharashtra में। पुणे को तो ऑक्सफोर्ड ऑफ वेस्ट भी कहा जाता है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो है, मतलब maharashtra के लोग एवरेजली कितने साल जीते हैं, तो 67.2% जीते, ये 2011 का सेंसस बताता है। फर्टिलिटी रेट मतलब जो कपल है पति पत्नी, उनको एवरेजली दो लड़के होते हैं, दो लड़के लड़कियां कुछ 1.9। इन्फेंट रेट जो है 28 है, मॉर्टल रेट जो है वो 104 है। तो बेसिकली ये टोटल maharashtra के बारे में था। maharashtra का मैंने आपको मतलब सारे Facts या कुछ अदर Facts या फिर basic information, history, polity, economy, उसका जीडीपी कितना है, क्यों ज़्यादा है, ये सब मैंने इस वीडियो में आपको बताया। फेमस पर्सनालिटी कौन है, फेमस पॉलिटिशियन कौन है, हिस्ट्री में किसने रूल किया, क्यों रूल किया, मतलब कर पाए वगैरह, ये सब मैंने आपको इस वीडियो में बताया। तो गाइज अगर maharashtra को लेके आपको कोई भी डाउट होगा तो बेशक आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, मैं आपको 100% रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आप इस आ, मतलब चैनल पे नए हो तो please subscribe and press bell icon for all.